Bihar में आज नीतीश कुमार सरकार का फ्लोर टेस्ट है। नीतीश बहुमत साबित करते हैं या नहीं, इस पर बिहार के साथ साथ आगामी चुनावों में बीजेपी का भविष्य टिका हुआ है। इसी वजह से बीजेपी के इस फ्लोर टेस्ट को लेकर नीतीश से ज्यादा परेशान नजर आ रही है। RJD और कांग्रेस की एकजुटता बीजेपी की परेशानी को बढ़ा रही है। इधर tejashwi yadav ने पहले ही चेतावनी दी है कि कोई बड़ा खेला आज हो सकता है, तो क्या नीतीश आज बचा पाएंगे अपनी सरकार या बिहार की कमान अब होगी तेजस्वी के हाथ, देखते हैं इस रिपोर्ट में।
बिहार विधानसभा में आज नीतीश कुमार को फ्लोर टेस्ट का सामना करना पड़ रहा है। पिछले महीने नीतीश कुमार ने एक बार फिर पलटी मारते हुए एनडीए में शामिल होने का फैसला किया था। नीतीश ने RJD और कांग्रेस से अलग होकर बीजेपी के साथ सरकार तो बना ली, लेकिन उनकी सत्ता बचेगी या नहीं ये आज तय हो जाएगा। फ्लोर टेस्ट के लिए विधानसभा में विधायकों के पहुंचने का सिलसिला शुरू हो चुका है। इससे पहले RJD और जेडीयू दोनों के अपने अपने जीत के दावे सामने आए हैं। हालांकि इसमें RJD का पलड़ा ही भारी दिखाई दे रहा है, क्योंकि tejashwi yadav के निवास पर RJD और कांग्रेस दोनों के विधायक एक साथ ठहरे थे, लेकिन जेडीयू और बीजेपी को अपने विधायकों की बाड़ेबंदी करनी पड़ी। फिर भी अभी तक जेडीयू के कुछ विधायकों के बागी होने की खबरें हैं। पांच से छह विधायकों से कोई संपर्क नहीं हो रहा है। इससे पहले हम पार्टी के मुखिया Jitan Ram Manjhi का फोन भी कल रात को बंद था, जिससे बीजेपी की परेशानी बढ़ गई है, क्योंकि दो सौ तिरालीस सीटों की बिहार विधानसभा में बहुमत के लिए एक सौ बाईस विधायकों का समर्थन जरूरी है। बीजेपी के अठहत्तर और जेडीयू के पैंतालीस विधायकों को मिला दें तो ये संख्या एक सौ तेईस हो जाती है। लेकिन अगर पांच और छह विधायक भी RJD के साथ चले गए तो सारा समीकरण बिगड़ सकता है। इसलिए हम के चार और एक निर्दलीय विधायक को भी साथ रखने की कोशिश में नीतीश और बीजेपी है। लेकिन tejashwi yadav ने पहले ही ऐलान कर दिया था कि खेला होगा, इसलिए बीजेपी का डर बढ़ गया है। कल रात tejashwi yadav के घर के बाहर भारी पुलिस फोर्स तैनात किया गया था, जिससे बीजेपी की घबराहट की पुष्टि हो गई है। अब देखना होगा कि क्या आज नीतीश बचा पाते हैं अपनी सरकार। DB Live की रिपोर्ट।